हे एवरीवन, आज मैं Reshmi Chicken Biryani बनाने जा रही हूँ। बहुत ही टेस्टी बनता है, तो चलिए बनाते हैं। ऑयल गर्म हो गया है, इसमें जीरा, खड़े मसाले रखकर दो बड़े साइज़ का कट किया हुआ प्याज रखकर इसे पकाना है। प्याज को ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। चिकन मैंने हाफ के जी लिया है, इसे अच्छे से वॉश करके इसमें रखकर इसे दो से तीन मिनट तक इसी तरह चलाते हुए भूनना है। इसमें पानी नहीं रखना है। दो से तीन मिनट हो गया है। अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, टमाटर का पेस्ट रखकर इसे भी अच्छे से चलाते हुए भूनना है। अब इसमें धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर रखकर इसे भी अच्छे से मिक्स करना है और बिना पानी रखे इसे भी चलाते हुए इसी तरह भूनना है। ये भुन गया है। अब इसमें काली मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर रखकर इसे भी मिक्स करना है। अब इसमें गरम मसाला, हरा धनिया रखकर इसे दो से तीन मिनट तक इसी तरह चलाते हुए भूनना है। ये देखिए अच्छे से भुन गया है। अब इसमें दो कप पानी रखकर ढककर चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकने देना है। इधर चावल बना लेते हैं। चावल के लिए पानी गर्म हो गया, इसमें खड़े मसाले रखकर घी रखकर इसे इसमें उबाल आने देना है। ये मैंने नमक रखा है, नमक आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट रख सकते हैं। पानी में उबाल आ गया है, चावल इसमें रखकर इसे ढककर पकने देना है। ये देखिए चावल ज़्यादा नहीं पकाना है, आधा ही पकाना है। इधर चिकन देख लेते हैं, चिकन बन के रेडी है। अब इसमें पका हुआ चावल का लेयर बिछा देना है इस तरह से। अब इसके ऊपर घी अपने हिसाब से दो चम्मच तीन चम्मच जितना देना है वो डालना है। ये मैंने फ्राई किया हुआ हरा मटर डाला है, दो तीन हरी मिर्च, फ्राइड ऑनियन इस तरह से बिछा देना है, हरा धनिया कट किया हुआ और लेमन जूस वन टीस्पून और ये मैंने फूड कलर डाल दिया इस तरह से। अब इसे ढक के चार से पाँच मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पे दम पे पकने देना। ये देखिए बन के रेडी है। देखिए कितनी अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत अच्छा बना है ये। अब मैं इसे सर्व करके दिखाती हूँ। अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप लोग भी बनाएं।